Hi everyone, I am Aditi Rana. हम डिस्कस कर रहे थे MTS exam 2022 और उससे संबंधित यह है लेक्चर नंबर एट। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फ्रैंकिंग मशीन से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बातें। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे दिमाग में आता है वो ये है कि फ्रैंकिंग मशीन दिखती किस तरह की है। तो कुछ इस तरह की दिखती है फ्रैंकिंग मशीन जो कि पोस्ट ऑफिस में यूज़ होती है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन जो दिमाग में आता है वो ये कि फ्रैंकिंग मशीन होती क्या है या इनका इस्तेमाल क्या होता है। जैसा कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पे क्या है, प्रिंटेड स्टैम्प है, ठीक है। तो बेसिकली स्टैम्प मारने की मशीन जो होती है उसे फ्रैंकिंग मशीन कहते हैं। इसका काम ये होता है कि जो भी डाक टिकट होती है ना उसे ऑटोमेटिकली चिपकाने वाली ये मशीन है, ठीक है। इससे क्या होता है, जैसे ही आप इसे स्टैम्प करते हो खुद ब खुद इस पर डाक टिकट यानी कि कोई भी चीज़ हो, कोई भी आर्टिकल हो, उस पर खुद ब खुद डाक टिकट प्रिंटेड फॉर्म में लग जाती है, ठीक है। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, कई बार पूछा जाता है कि फ्रैंकिंग मशीन कितने टाइप्स की होती है, तो आप बताओगे कि फ्रैंकिंग मशीन जो है वो दो टाइप्स की होती है। एक टाइप है इलेक्ट्रॉनिक फ्रैंकिंग मशीन जिसे शॉर्ट में आप कहोगे ई एफ एम, ठीक है। दूसरी ओर है रिमोटली मैनेज फ्रैंकिंग मशीन जो कि रिमोट से आप ऑपरेट कर सकते हो और उसे आप शॉर्ट में कहोगे आर एम एफ एम, ठीक है। अब इनके बारे में डिटेल में पढ़ लेते हैं कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले बात करूंगी इलेक्ट्रॉनिक फ्रैंकिंग मशीन की। ये पुराने समय में इस्तेमाल करी जाती थी। ये डिपार्टमेंटल होती है, यानी कि विभाग के जो सारे काम होते हैं ना उसमें इसी मशीन को इस्तेमाल किया जाता है। इसकी जो छपाई होती है वो लाल रंग की होती है, जैसा कि मैंने अभी आपको एक इमेज दिखाई थी तो उसमें जो स्टैम्प प्रिंट थी वो किस रंग की थी, वो लाल रंग की थी, ठीक है। एक इम्पॉर्टेंट बात है कि जो फ्रैंकिंग मशीन का अंकन होता है ना, ये जो भी प्रिंट करती है उसे वैध और मान्यता देने के लिए बेसिकली इसमें दो डाई का इस्तेमाल होता है, ठीक है। ये दिखाने के लिए कि ये जो फ्रैंकिंग मशीन है ना इसे लाइसेंस मिला हुआ है ये दर्शाने के लिए, और इसने कितने मूल्य की टिकट की छाप लगाई है ये दर्शाने के लिए इसमें दो तरह की डाई का इस्तेमाल होता है। एक होती है वैल्यू डाई, ठीक है, जो कि मूल्य बताती है कि टिकट कितने का इसने प्रिंट किया है। दूसरी होती है लाइसेंस डाई, वो बताती है कि इस फ्रैंकिंग मशीन पे कितने समय तक का लाइसेंस है, ठीक है। अब वहीं दूसरी ओर अब मैं बात करूंगी रिमोटली मैनेज फ्रैंकिंग मशीन की। यह नए ज़माने की मशीन है, ये जो प्रिंट छोड़ती है वो ब्लू कलर का होता है, लेकिन जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसमें आप रेड ही टिक करके आते हैं, क्योंकि अभी भी डिपार्टमेंट में जो फ्रैंकिंग मशीन इस्तेमाल हो रही है ना वो रेड इंक वाली है, ठीक है। जबकि जो नई वाली मशीन आ गई है, अवेलेबल हो गई है मार्केट में, रिमोटली मैनेज फ्रैंकिंग मशीन, ये नए ज़माने की है और ये ब्लू कलर का प्रिंट छोड़ती है, ठीक है। लेकिन एग्जाम में आप लाल टिक करके आओगे क्योंकि इस्तेमाल अब तक यही चल रही है, ठीक है। तो जो नए ज़माने की मशीन है, बेसिकली क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें कितने मीटर होते हैं, तो आप बताओगे कि इसमें दो मीटर होते हैं, ठीक है। और वो कौन-कौन से होते हैं, तो एक असेंडिंग होता है, एक डिसेंडिंग मीटर होता है, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन क्या-क्या बन सकता है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये बन सकता है कि जो इलेक्ट्रॉनिक फ्रैंकिंग मशीन है उसमें कितने डाई होते हैं, ठीक है। तो आप बताओगे इसमें दो डाई होते हैं, एक तो वैल्यू डाई और दूसरा होता है लाइसेंस डाई, ठीक है। एक और क्वेश्चन बन सकता है रिमोटली मैनेज फ्रैंकिंग मशीन है उसमें कितने मीटर होते हैं, तो आप बताओगे कि उसमें दो मीटर होते हैं। कौन कौन से होते हैं, तो असेंडिंग और डिसेंडिंग मीटर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बन सकता है कि आर एम एफ एस की फुल फॉर्म क्या है, तो आप बताओगे रिमोटली मैनेज फ्रैंकिंग मशीन। दूसरी ओर पूछ सकता है कि ई एफ एम की फुल फॉर्म क्या है, तो आप बता सकते हो इलेक्ट्रॉनिक फ्रैंकिंग मशीन, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अब लाइसेंस की। जो फ्रैंकिंग मशीन है उसमें तीन प्रकार के लाइसेंस जारी किए जाते हैं उससे संबंधित, ठीक है। पहला है व्यक्तिगत, यानी कि कोई भी इंडिविजुअल ले सकता है, कोई भी प्राइवेट व्यक्ति ले सकता है। दूसरा है व्यावसायिक, यानी कि कमर्शियल पर्पस के लिए कोई फर्म, कोई ऑर्गेनाइजेशन ले सकती है। और तीसरा है विभागीय, यानी कि जो डिपार्टमेंटल यूज़ के लिए इसका लाइसेंस लिया जाता है, ठीक है। बात जब मैंने पहले और दूसरे की करी है टाइप की, यानी कि जो व्यक्तिगत लाइसेंस है और जो व्यावसायिक लाइसेंस है, ठीक है, उसके लिए आप इंडिया पोस्ट की वेबसाइट पर जाके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसकी अथॉरिटी जो होती है वो एसपी यानी कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट ऑफिस के पास होती है, ठीक है। जबकि मैं जब बात करती हूँ डिपार्टमेंटल यानी विभागीय लाइसेंस के लिए, ठीक है, तो वो आपको अगर लेना है तो आपको डाकघर के काउंटर पर ही जाना होगा, उसे आप ऑनलाइन नहीं पा सकते हैं, ठीक है। यह आपको सिर्फ काउंटर पर ही जाने पर मिलेगा। और इसकी अथॉरिटी किसके अंदर आती है, कौन डिपार्टमेंटल लाइसेंस दे सकता है फ्रैंकिंग मशीन का, तो आपको जानना चाहिए कि ये दे सकता है सिर्फ पोस्ट मास्टर जनरल यानी कि पीएमजी, ओके। नेक्स्ट बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट चीज़ की कि फ्रैंकिंग मशीन की जो लाइसेंस है उसकी वैधता यानी कि जो उसकी वैलिडिटी है उसकी अवधि क्या है, उसका टाइम पीरियड कितना है। तो जो फ्रैंकिंग मशीन है उसका लाइसेंस पाँच साल के लिए वैलिड होता है। और ये जो पाँच साल का वैलिड लाइसेंस होता है इसे देने की अथॉरिटी किसके हाथों में होती है, इसे देने की अथॉरिटी होती है डायरेक्टर जनरल यानी कि डीजी के हाथों में, ठीक है। अब एक नई बात समझेंगे कि जो फ्रैंकिंग मशीन है उसकी लाइसेंस फ़ीस कितनी होती है, तो वो होती है three hundred seventy five rupees, ठीक है। अगर आपको रिन्यू कराना है इसका लाइसेंस तो फीस कितनी है, three hundred seventy five rupees ही है, ठीक है। लेकिन इसके लिए आपको लाइसेंस की वैलिडिटी ख़त्म होने से पहले ही उसे रीन्यू कराना पड़ेगा, तब तो आपको थ्री सेवेंटी फाइव ही देने हैं। लेकिन मान लो आपका पुराना वाला जो लाइसेंस था उसकी वैलिडिटी ख़त्म हो गई है और उसके बाद आप अपनी फ्रैंकिंग मशीन को रिन्यू कराना चाहते हो, तब आपको रिन्यू की फ़ीस देनी पड़ेगी फोर हंड्रेड सेवेंटी फाइव। तो हमने देखा कि सौ रुपये ज़्यादा लग रहे हैं, ठीक है। पहले अमाउंट थ्री सेवेंटी फाइव था, फोर सेवेंटी फाइव है, यानी कि ये जो सौ रुपये बढ़े हैं ये ये बेसिकली क्या है, ये पेनल्टी लगी है, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं, जो फ्रैंक आर्टिकल होता है वह सिर्फ पोस्ट ऑफिस की विंडो पर ही एक्सेप्ट किया जाता है। ये बात मैंने ऑलरेडी कई बार कही है कि जो भी फ्रैंक आर्टिकल है, कोई भी ऐसी चीज़ है जिस पे फ्रैंक मशीन ने स्टैंप मारा है तो उसे आप पोस्ट ऑफिस की विंडो पर ही जमा कर सकते हो, ना तो आप लेटर बॉक्स में डाल सकते हो, ना ही मेलिंग वैन में डालते हो, क्योंकि अगर आप उसे डाल देते हो ना लेटर बॉक्स में तो उसे अनपेड माना जाता है, माना जाता है कि आपने उसका भुगतान नहीं किया और फिर आप पर टैक्स लगाया जाता है जिसकी कीमत आपको खुद ही चुकानी पड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे प्राइस ऑफ फ्रैंकिंग मशीन। क्या फ्रैंकिंग मशीन के प्राइस की कोई लिमिट है कि उससे कितने का रिचार्ज किया जा सकता है? ठीक है, तो आप बताओगे नहीं, ऐसी कोई लिमिट नहीं है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं सेंडर की। जो भी व्यक्ति फ्रैंक आर्टिकल भेज रहा है, ठीक है, जो भी भेजने वाला है ना सामान को, उसके पास दो चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी है। वो दो चीज़ें क्या हैं? वो है स्टेटमेंट ऑफ मेलिंग, ठीक है, एस ओ एम उसके पास होना चाहिए, उसके पास पूरा स्टेटमेंट होना चाहिए मेल का, ठीक है। दूसरी बात क्या है, विंडो टिकट, उसके पास विंडो टिकट होनी चाहिए, तब वो कोई भी आइटम, कोई भी आर्टिकल को फ्रैंक आर्टिकल की तरह भेज पाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि एस ओ एम की फुल फॉर्म क्या है, तो आप बताओगे स्टेटमेंट ऑफ मेलिंग, ठीक है, एस ओ एम की फुल फॉर्म है स्टेटमेंट ऑफ मेलिंग। नेक्स्ट बात करते हैं, क्या कोई कमीशन या रिबेट मिलता है? हाँ, तीन परसेंट का रिबेट या फिर कमीशन मिलता है अगर आप मशीन को पाँच हज़ार से ज़्यादा का रिचार्ज कराते हैं तो, ठीक है। तो क्वेश्चन ये था कि क्या कोई कमीशन मिलता है या कोई रिबेट मिलता है, कोई रिलैक्सेशन मिलता है फ्रैंकिंग मशीन से संबंधित, तो इसका आंसर ये है कि हाँ, अगर आप पाँच हज़ार से ज़्यादा का रिचार्ज कराओगे तो आपको तीन परसेंट का रिबेट मिलता है, ठीक है। अब क्वेश्चन दिमाग में आता है कि रिबेट होता क्या है। A sum of money that is given back to you because you have paid too much. अधिक भुगतान हो जाने के कारण जो लौटाई गई राशि होती है ना, वही रिबेट कहलाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप शॉपिंग करने जाओ, आप बहुत सारा सामान खरीद लो, लगभग मान लो पच्चीस हज़ार की आपने साड़ियाँ खरीद ली, ठीक है, पाँच पाँच हज़ार की ढेर सारी साड़ी खरीद ली, ठीक है, बिल आपका पच्चीस हज़ार आया, लेकिन जब आपने पच्चीस हज़ार दिए तो उस आदमी ने बोला इतनी ज़्यादा आपने शॉपिंग करी, इतना ज़्यादा आपने पैसा दिया है, तो वो आपको तीन परसेंट पैसा रिटर्न कर दे, ठीक है, अधिक भुगतान हो जाने के कारण आपको थोड़ी राशि लौटा दे, ठीक है। बात करते हैं एफ एम यू कौन होते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये पूछा जाता है। एफ एम यू होते हैं फ्रैंकिंग मशीन यूज़र, वो व्यक्ति, वो लोग जो फ्रैंकिंग मशीन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो जो फ्रैंकिंग मशीन का यूज़र होता है ना, जो भी व्यक्ति उसे इस्तेमाल करता है, जो लाइसेंस धारक होता है, उसके पास दो स्टेटमेंट ऑफ मेलिंग होने चाहिए, ठीक है, दो एस ओ एम उसके पास होने ही चाहिए, तब वो यूज़ कर पाएगा। एक तो होना चाहिए उसके पास कस्टमर रिकॉर्ड बुक कि कब किस कस्टमर के लिए उसने कितना फ्रैंकिंग मशीन को स्टैंपिंग के ज़रिए यूज़ किया, ठीक है। और एक दूसरा अपने काउंटर पे हिसाब किताब के लिए भी उसके पास क्या होना चाहिए, स्टेटमेंट ऑफ मेलिंग होना चाहिए।
नेक्स्ट बात करते हैं, अगर रिचार्ज करना होगा फ्रैंकिंग मशीन का तो वह कैसे होगा, ठीक है। तो अगर आपको फ्रैंकिंग मशीन में रिचार्ज करना है तो आप कैश के थ्रू कर सकते हैं, चेक से कर सकते हैं, ड्राफ्ट के थ्रू कर सकते हैं या फिर नेट बैंकिंग के द्वारा भी फ्रैंकिंग मशीन को रिचार्ज करा सकते हैं। लेकिन आपको दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात तो ये है, ठीक है, यहाँ पे नोट भी लिखा है रेड कलर से ताकि ध्यान रहे। पहला, जब भी रिचार्ज आप कराओगे फ्रैंकिंग मशीन में तो वो कम से कम 2000 से ऊपर का होना चाहिए, ठीक है। तो पहला रिचार्ज फ्रैंकिंग मशीन का कम से कम 2000 से ऊपर का होना चाहिए और उसके बाद जो दूसरा रिचार्ज आप कराओगे फ्रैंकिंग मशीन में वो कम से कम 1000 का होना चाहिए। ये मिनिमम क्या है, ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है, इतना होना ही चाहिए। अगर आप समय से रिचार्ज नहीं कराते हैं फ्रैंकिंग मशीन को तो जब मशीन का बैलेंस सौ रुपये पर आ जाएगा ना तो फ्रैंकिंग मशीन को फिर से आपको क्या करना पड़ेगा, रीसेट करवाना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं बुकिंग या फ्रैंकिंग डेट, यानी कि हम बात कर रहे हैं कि अगर आपको कोई फ्रैंक आर्टिकल भेजना है तो उसकी बुकिंग आपको कब करानी चाहिए, ठीक है। तो आपने ऑनलाइन जो फ्रैंकिंग की डेट ली है, ठीक है, आर्टिकल को बुक किया है कि हमें एक चीज़ भेजनी है, तो उसी दिन, सेम डे, उसी दिन या फिर वन डे बिफोर, यानी कि एक दिन पहले आपको, मान लीजिए मुझे आर्टिकल कल भेजना है तो या तो मैं आज बुकिंग कराऊँ ऑनलाइन, ठीक है, फ्रैंक आर्टिकल को भेजने की, या फिर मुझे कल आर्टिकल भेजना है तो कल सुबह ही जाके मैं आर्टिकल बुक कराऊँ और फिर बाद में डिस्पैच कर दूँ, ठीक है। तो जिस दिन आर्टिकल भेजना होता है या तो उसी दिन आप बुक करो फ्रैंकिंग डेट, ठीक है, या फिर क्या करोगे उससे एक दिन पहले आप बुक करोगे और तब भेज दोगे। लेकिन एक चीज़ याद रखना कि या तो आर्टिकल को सेम डे भेजो या एक दिन पहले, ठीक है, लेकिन डेट निकल जाने के बाद आप नहीं भेज सकते, आज बुक करके परसों नहीं भेज सकते हैं आप, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आपको कभी एड्रेस चेंज कराना हो अपनी फ्रैंकिंग मशीन से रिलेटेड तो आप किसे संपर्क करेंगे। तो जब भी आपको अपना एड्रेस चेंज कराना है फ्रैंकिंग मशीन का तो आप हेड ऑफ द डिवीज़न यानी कि जो एसपी होता है उसे कांटेक्ट करोगे, सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट ऑफिस को कांटेक्ट करोगे और उन्हीं के पास सारी अथॉरिटी है एड्रेस में चेंजेस करने की, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, अंत तक देखने के लिए शुक्रिया।